नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं Online News India. आज की खबर है कि एशिया के सबसे अमीर आदमी अडानी जी हैं। तो अडानी तो हुए अमीर, लेकिन गरीब आदमी कौन है आप जानते हैं क्या? नहीं जानते होंगे, मैं आपको बताती हूँ कौन है सबसे गरीब और किस तरीके से गरीब पर महँगाई और बेरोजगारी की मार पड़ रही है, ये आपको बताती हूँ। उस उत्तर प्रदेश की खबरें सुनाती हूँ जिस उत्तर प्रदेश को लेकर दावा किया जाता है कि यहाँ पर राम राज चल रहा है। उस राम राज में प्रजा कैसे तिल तिल मर रही है, वो खबर आपको सुनाती हूँ। दो खबरें ऐसी बताऊँगी जो कि योगी सरकार के मुँह पर तमाचा जड़ने का काम करती हैं। इन खबरों को अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया है और योगी सरकार पर किस तरह हमला बोला है ये भी आपको बताएँगे और ये भी बताऊँगी कि किस तरीके से इन खबरों को दबाया जाता है, छुपाया जाता है और आपको भटकाया जाता है। इस खबर के अंत तक बने रहिए, परत दर परत सारी जानकारी आपको दी जाएगी। खबर की शुरुआत एक पेपर की कटिंग से करते हैं। इस पेपर की कटिंग पर लिखा है, हेडिंग है कि ठेले पर पत्नी को पहुँचाया अस्पताल पर नहीं बची जान। बेहद दर्दनाक और शर्मसार कर देने वाली खबर है। ये उस उत्तर प्रदेश की खबर है जहाँ पर रामराज का दावा किया जाता है। ठेले पर देखिए किस तरीके से आप तस्वीर में देख सकते हैं कि ठेले पे किस तरीके से एक बुजुर्ग आदमी अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए बदहवास भागा जा रहा है, लेकिन वो अस्पताल समय पर नहीं पहुँच पाता है और उसकी पत्नी की जान चली जाती है। आपको बता देते हैं ये खबर कहाँ की है। ये खबर है उत्तर प्रदेश के बलिया के चिलकहर की, जहाँ पर एक गरीब आदमी को एंबुलेंस नहीं मिलती, वो अपने पत्नी की जान नहीं बचा पाता, बदहवास भागता है, धूप में नंगे पैर चलता है, लेकिन उसकी जान नहीं बचती है। बेहद संवेदनशील खबर है, लेकिन ये आपको कोई नहीं बताएगा। ना प्राइम टाइम का ये हिस्सा है, ना नेशनल मीडिया का ये हिस्सा है, ना ये टेलीविज़न का हिस्सा है। इस खबर को उत्तर प्रदेश में जब सामने आती है, जिस उत्तर प्रदेश में दावा किया जाता है कि सब कुछ चंगासी, सब कुछ अच्छे से चल रहा है, जिस उत्तर प्रदेश में शपथ ग्रहण समारोह में करोड़ों रुपए खर्च कर दिए जाते हैं, जिस उत्तर प्रदेश में दावा किया जाता है कि ये गरीबों की सरकार है, लेकिन उसके बावजूद करोड़ों का पैसा रैलियों पर खर्च किया जाता है और कार्यकर्ताओं को बसों में भरकर लाया जाता है, किस तरीके से चुनाव के टाइम जुमलेबाजी की गई थी वो भी साफ-साफ इन खबरों से बेनकाब हो चुकी है। क्योंकि जब ऐसी खबरें सामने आती हैं तो पता चल जाता है कि असल तस्वीर क्या है जो कि आपसे छुपाई जा रही है। बता दें कि ये खबर जब सामने आई तो डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने जांच के आदेश भी दे दिए हैं, लेकिन अब जांच के आदेश देने से क्या उस पत्नी की, उस गरीब महिला की जान वापस आ जाएगी? उस महिला की जिसकी जान चली गई है चिकित्सा व्यवस्था की कुव्यवस्था के चलते उसकी जान वापस आ जाएगी? ये सवाल कौन करेगा? ये सवाल ब्रजेश पाठक का जवाब, इस सवाल का जवाब देंगे ब्रजेश पाठक कि किस तरीके से सिर्फ जांच का आदेश दे देने से, पल्ला झाड़ने से काम नहीं चलेगा। जिस उत्तर प्रदेश में उपयोगी योगी का दावा किया जाता है, ये दावा किया जाता है कि कोरोना काल में सबसे बढ़िया प्रबंधन किया गया था। अरे कोरोना काल तो छोड़िए, उस समय तो हालात बेकाबू थे, लेकिन क्या अब हालात सुधर गए हैं? क्या हालात अब काबू में हैं? अगर काबू में हैं तो इस तरीके की तस्वीरें सामने क्यों आ रही हैं? इस सवाल का जवाब देना ही होगा। आपको दूसरी खबर दिखाते हैं, दूसरी खबर बताते हैं। दूसरी खबर की जो कटिंग है, जो पेपर की कटिंग है, उसमें देखिए, उसमें तस्वीर में देखिए किस तरीके से बदहवास युवक एक बुजुर्ग को गोद में उठाकर इलाज के लिए इधर से उधर भटक रहा है। उसके पास स्ट्रेचर नहीं है। पहली खबर में एंबुलेंस नहीं है, दूसरी खबर में स्ट्रेचर नहीं है और ये खबरें हैं उत्तर प्रदेश की। जिस उत्तर प्रदेश में चिकित्सा व्यवस्था को लेकर दावा किया जाता है कि सुपर व्यवस्था चल रही है, सबसे सुपर से ऊपर व्यवस्था चल रही है, सबसे चाक चौबंद व्यवस्था चल रही है, उस उत्तर प्रदेश में ये हाल हो चुका है। इस पेपर की कटिंग में नीचे क्या लिखा है ये भी सुन लीजिए। इसमें लिखा है कि शासन प्रशासन की तमाम कोशिशों के बाद भी जिला अस्पताल का हाल नहीं बदला, मरीजों को पर्चा बनवाने से लेकर डॉक्टर के पास जाने तक तमाम दुश्वारियाँ उठानी पड़ती हैं। ये फोटो ही देख लीजिए, खुद ब खुद हालात का अंदाजा लग जाएगा। जहाँ स्ट्रेचर नहीं मिलने के कारण एक तीमारदार अपने मरीज को गोद में उठाकर भीतर तक ले जा रहा है। ये हाल हो चुका है उत्तर प्रदेश का, उस उत्तर प्रदेश का जहाँ पर प्रचंड बहुमत के साथ 2.0 योगी सरकार ने अभी अभी शपथ ली है। आप देख सकते हैं कि उस उत्तर प्रदेश का क्या हाल हो चुका है जहां को लेकर ये दावा किया गया था कि कोरोना में सबसे अच्छा काम किया जा रहा था। कोरोना तो छोड़िए, आम दिनों में भी लोगों को पैदल चलना पड़ रहा है। किस तरीके से कोसों पैदल चल रहे थे उत्तर प्रदेश में, क्या हाल थे, लखनऊ के क्या हाल थे, वो भी हमने आपको दिखाए थे। और अब जब कोरोना का असर ख़त्म हो चुका है, सारे नियम हटा लिए गए हैं और कहा गया है कि और भी ज़्यादा अस्पताल अच्छे बेहतर काम कर रहे हैं, तब ये हाल है उत्तर प्रदेश का। इलाज के अभाव में गरीब आदमी तो मर जाता है, इलाज के अभाव में गरीब आदमी बाजुओं में दम तोड़ देता है, ठेले पर दम तोड़ देता है, खटिया पर दम तोड़ देता है, एंबुलेंस नहीं आती है, फ़ोन नहीं उठता है, डॉक्टर नहीं आता है, इलाज नहीं मिलता। और अगर इलाज मिल भी गया तो दवाइयाँ इतनी महंगी हैं, बेरोज़गारी के चलते पैसे नहीं हैं, गरीबी इतनी ज़्यादा है, महंगाई इतनी ज़्यादा है। ये सब खबरें आपसे छुपाई जाती हैं, आपको नहीं बताई जाती हैं। जहां पर रैलियों में करोड़ों रुपए खर्च कर दिए जाते हैं, जहां पर शपथ ग्रहण समारोह की भव्यता में करोड़ों रुपए खर्च कर दिए जाते हैं, उस उत्तर प्रदेश में गरीब इलाज के लिए तरस रहा है, तिल तिल मर रहा है। इन खबरों से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिस उत्तर प्रदेश में प्रशांत कुमार एडीजी समेत योगी आदित्यनाथ फूलों की वर्षा करते हैं कांवड़ियों पर। उस उत्तर प्रदेश में हेलीकॉप्टर तो दूर की बात है, एंबुलेंस तक नहीं मिल पा रही है। आप देख सकते हैं, इन खबरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि राम राज का जो दावा किया जाता है उसकी ज़मीनी हकीकत क्या है। अब आगे खबर आपको बताते हैं। इन खबरों को अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने ट्वीट करते हुए क्या लिखा है वो आपको बताती हूँ। उसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश में चिकित्सा की झूठी उपलब्धि के झूठे विज्ञापनों में जितना खर्च किया जाता है उसका थोड़ा सा हिस्सा भी अगर सपा के समय सुधरी चिकित्सा सेवाओं लगातार खर्च किया जाता रहा होता तो आज भाजपा के राज में स्ट्रेचर व एंबुलेंस के अभाव में लोगों की जो जान जा रही है वो बचाई जा सकती थी। तो जिस तरीके से अखिलेश यादव ने हमला बोला है योगी सरकार पर, उनका कहना है कि जो करोड़ों रुपए खर्च कर दिए जाते हैं विज्ञापन पर, उनका वो खर्च अगर चिकित्सा व्यवस्था पर किया जाता तो इतनी बदहाल हालत नहीं होती। और देखा जाए तो होने को कुछ भी हो सकता है, सरकार अगर ठान ले तो कुछ भी कर सकती है। लेकिन लग रहा है कि चुनाव के बाद अब सरकार की मंशा ही नहीं है कुछ करने की। अब चुनाव खत्म हो चुके हैं, सरकार बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी की, तो अब क्या फ़र्क पड़ता है गरीब मर रहा है या जी रहा है। इन खबरों से ऐसा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। आप जैसा कि नहीं जानते होंगे, आपको बता देती हूँ कि पंद्रह दिनों में तेरह बार दाम बढ़ाए गए हैं। जब से सरकार बनी है तब से पंद्रह दिनों में तेरह बार, बार दाम बढ़ाए गए हैं। और जो कीमतें हैं ना वो नौ रुपये बीस पैसे लगभग बढ़ चुकी हैं। नौ रुपये से ज़्यादा कीमतें बढ़ा चुके हैं किस पर? पेट्रोल डीजल पर, जो रोज़मर्रा में इस्तेमाल आने वाली चीज़ है। इसके चलते सब कुछ महंगा है, दवाई महंगी है, पढ़ाई महंगी है, इलाज महंगा है, सब कुछ महंगा हो रहा है। और सारी महंगाई की खबरें हम आपको बता रहे हैं, लेकिन ये खबरें नेशनल मीडिया से गायब हैं, नदारद हैं। खबर क्या है, अभी मैं एक खबर देख रही थी, उसमें न्यूज़ पाठ पाठशाला में जाने माने पत्रकार समझा रहे थे कि ताजमहल प्यार की निशानी नहीं बल्कि 40 लाख मौतों की निशानी है। रैंडम खबरें चलाई जा रही हैं, इन खबरों का कोई लेना देना नहीं है, कोई सिर पैर नहीं है, ऐसी खबरें चलाई जा रही हैं। और क्यों चली चलाई जा रही हैं आप समझ सकते हैं। जब न्यूज़ की पाठशाला में सरकार को ज्ञान देना चाहिए कि आपने क्या काम किया है, जो दावे किए थे उन पर क्या काम किया है, सवाल करना चाहिए। उस पाठशाला में जाने माने एंकर क्या बता रहे हैं कि ताजमहल क्या है क्या नहीं है। कश्मीर फाइल्स पर झगड़े हो रहे हैं, कश्मीर फाइल्स को मुद्दा बनाया जा रहा है। इसके ज़रिए जो ज़मीनी मुद्दे हैं वो छुपाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि हिंदू खतरे में हैं, लेकिन ऐसी खबरों से लगता है कि मानो इंसानियत खतरे में है, गरीब खतरे में है। पूरी खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, पसंद आई हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उसके साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।